नमस्कार लो कोश्ट अडबास फिस फार्मी चैनल में आपको स्वागत हैं मैं विकास एक एक स्फोजी हूँ साथी साथ एक फिस फार्मर भी हूँ जो मेरा खुद का 20 सकड़ का फाम है जहां पर मैं आएमसी का पिछले चार साल से कोमार्श फार्मी कर रहा हूं और मैं बंग करता है प्र प्रैक्टिस आपको अच्छे प्रॉफिट देता है और दूसरी बात आपको तलाब कंदर जो इसका शीन आपको अब बाजार में तो तमाम टाप के प्रोड़क्ट है वो लोग आपको एक बाद एक प्रोड़क्ट थमाते जाता है तो आपको जेब से बहुत ज़्यादा खर्चा आ जाता है इसमें जो मेरे इस्ट्यूब चैनल को देख रहा है यह भाली बती उन बंदे पता है जिसने फीस फार जानकारी नहीं रखते और जानकारी नहीं है उनके कारण थोड़ा भूद भी जानते होंगे तो हम डर जाते काफी सारे आदमी इसके ओपर बहुत सारे बोल देते तो अब लोग तो हम डर के कारण आम लोग बहुत ज़्यादा खर्चा करते इसलिए मेरा मानना जो है आप सब्सक्राइब को बेसिक चीज़ को समझी हार चीज़ को लोजिक समझी उइदा साइन्टिपिकली कुछ नहीं होता अगर तलाब खराब हो रहा है तो इसका भी कुछ कारण है तो मेरे यूटूब चनल में बने रही है इसी टाप को मैक्सिमाम वीडियो मिलेगा जो आपको को हेल्प करेंगा फीस पारी में को अच्छे साचा ग्रो कराने लिए आज एक इंपोर्टेंट बात की उपर डिस्कसन करने के लाया हूं जो स्पाउन की उपर जो का अदमी अभी के होगा अभी जो टाइमिंग हुआ है स्पाउन के टाइमिंग होए बहुत आदमी अभी न एजेट मचली का उसने स्पाउन त्यार किया मचली का स्पाउन उनके अच्छे होते जिनके जो ब्रूडर होगा जासे स्पाउन क्रियेट होगा जिस मात्ता मचली के से अगर स्पाउन त्यार होगा उसका एज लगबक धाय साल से उपर होना चे लगबक तीन चार पास साल वह ऐसा तो नहीं है एक ही तलाब गा माह मचली आप पूरुस और स्थिरी मचली से मचली लेके उसने ब्रूड किया होगा इससे भी आपको स्पॉन का क्वालिटी इदना बढ़िया नहीं होगा ऑलवेस उस पॉन बढ़िया होता है जी स्पॉन का आगर पूरुस मचली पूर होता है मचली का मोटालिट कम होता है उसके ग्रोथ रेड बहुत फास्ट होता है इन चीज़े में ध्यान देजी और तीसरी बात जी साब हेचार से ले रहे हो उनको यह भी पता करना मचली को ब्रूडार को क्या खिला थे उनको अच्छा प्रोटीन वाला अच्छा न्यूट् खिलाते अच्छा न्यूट्रसन वाला देते हैं इसलिए देते क्योंकि अच्छा न्यूट्रसन मां अगर खाएगा तो ऑल्वाइज उसके जो बच्चे होगा वह अच्छे क्वालिटी का बनेगा इसलिए एजबी पर जुरूरी है एजबी आप स्कू सोची अगर कम उमर क बच्ची में अगर वह बच्चे हो जाए तो बच्चे अच्छा गुनबत्त वाला नहीं होता सेम कारण ओभी है तो अच्छे वाले होना चीए दूसरी बात उनको अच्छा फीट खिलाना चीए उस इसाब से उनको पहले थोड़ा बहुत आप क्वारी करेंगे तो आपकर करेंगे तो समझ में आ जागा तब अब दीसरे बात होता है अब लई Nđल लाते हो तो अलए सकोशिस्ट करना कभी कभी क्या करता सी बेजने वाला वों ज likelihood मैं एक package मैं सीट देते तो अनृश कोशिस करना एक पैकट में फोग्राम या एक सो में सो जाठी तालाब गंदर छोड़ोगे वह मचली उससे आधा मचली ऐसे कट मर जाएगा तो यह भी चेज़ आपको ध्यान में रगना जो आप पैकेट में ला रहे उस पैकेट में अंदर कम क्वांटीडी में मचली आना चीए उसमें ज्यादा से यादा ओक्सिजन होना चीए हो सकता आपको पैकिंग कर्चा थोड़ा ज्यादा लगे कोई प्रॉब्लम नहीं क्यूंकि आपको 10 रुपय ज्यादा लेकिन फिश का जो सीट का कॉस्ट काफी महंगा तो इसलिए सीट को मत होने दीजिए क्योंकि बहुत महेंगा एक सीट एक बढ़ा हो के बहुत मालब एक पैकट सीट से आप सोच के चली एक पैकट सीट में लगबग आपको 20-30,000 तक फीस होता है तो अगर वो इदने पूरे के पूरे के जिन्दा रखे ग्रो हो जाए तो किदने फीस हो सकता इसलिए मजली को जो सीट होता है उसको खतम करना मेरे तो लगता है और सही नहीं है दूसरी कारण हम पौपार उससे आउटपूड में ले पाते क्यूंकि हम छोटे इदने हमने सीट छोड़ा और हमारा जो मचली बना जो फ्राइब बना वहुत कम बना तो डिव टु कारण इसे उसे होता है और दिज़रे ले ता मचली जो लाते में त्रेस में हैं ऐखक्रैव पैचानका अब वह उनके सीड क्वालिटी से यह क्योंकि मजली का माइक प्रभित्ती होता है वह पानी के फ्लो के उल्टा साइड में घूमना यह बिल्कुल यह आप तलाब में जो सीड लाती हो उसको कर सकते हो वह क्या करना आप एक बरतन में डाला पानी को ऐसे घूमा देंगे तो खुद ह में वह साइट में बिल्कुल कूने-कूने में लगबनेन बहुत स्ट्रोंग शीड और वह चुण ले गोन oga रहogo धाए लगवक से बहुत ही बैतरी है लिसे आपको समझ मां आजएगस थो ड़िये गा बाकी से देसे धीड हिरे दिरू गल जाएगा दुजरी बाद सीट को छोड़ने के टाइम भी और एक चीज करना है जो आप पैकेट लाते हो पैकेट को क्या करना पानी के अंदर जैसे मैंने पैकेट लाए उसको प्लास्टिक के साथ आपको आधा घंटे तक पानी में छोड़ दीजिए पानी में छोड़ने के करन क्या सब्सक्राइब है उसके टेंपरेज़ दूनों डिफारास हो धीरे-धीरे-धीरे-धीकुल होगा तो मचले ट्रेस में नहीं है हम आचानक अगर छोड़ देते आपको दुरन देखो मजली तो चला गया लेकिन बाद में क्या हो तो बहुत बंदी को पता नहीं बाद में देख मचली को छोड़ने के बाद क्या खिलाना चाहिए नहीं खिलाना चाहिए और एक बात है जब आप छोड़ोगे तलाप के अंदर अभी बहुत ज्यादा धूप है तो इसलिए थोड़ा च्छाओ का कोशिस करना सबसे बढ़िया काम है आपके अगर राइस ट्रॉव अगर आ अच्छा खाना है वह भी उखा लेता है आप देखना अगर राइस ट्रॉव डालो गए ना तो पूरे को रेस्पान उसके चारह सब्सक्राइब में गुंता है अगर जिनके पास ट्रॉव अगरा नहीं है तो खेजूर का पत्ते जैसे ताड़ का पत्ते कुछ आप तलाम मे गार दोगे तो वहां से च्छाय पैदा होगा उस च्छाव में मचली रह सकता है क्योंकि बहुत ज्यादा धूब में उनको थोड़ा सा दिक्कत होता है हम तो सोचते कभी के भी सोचे क्यार मजली गल जागा ऐसा कुछ नहीं वह तो अपना टेमपरजी के साब से पानी में डाउन करता रहता है तो करेंगे तो हमारे प्रॉफिट होगा आसा करता हो मैं जो स्पॉंच चोड़ने का तरीका स्पॉंच को क्वालिटी कैसे करके मैं आप जो बताए हो आप लोगो समझ मारा होगा इन चीजी को ध्यान में रखेंगे क्योंकि छोटे जोटे चीज हमें जानना बहुत जरूरी है क्यूंकि छोटे चीज कभी हमें बहुत प्रोफिट देता है और हमारा बहुत बड़ा लॉस का भी कारण है छोटे चोटे चीज होता है तो इनके ओपर आप बिल्कुली क्लियार काट करके आप नोट करके रखना रहीनी चीज़ों को पर आप जोर देखे चीज़ों ढूंदने के कोशिस करेंगो तो आपको पका समझ मिआ जाएगा हां मुझे कौन सा चीज लेना है कौन चीज डालना है क्या डालना है अगर फिर भी मेरे चैनल जो बता यह चीज में फिर भी किसी चीज़़ों अगर आब लोगो डाउट हो रहे तो पका क लाइक करेंगे लाइक करना मत बुना लाइक करने से मुझे भी होसल लगता है और जो बंदा इन चीज़ को करते हैं उनमें अगर प्रोफिट मेलता है तो पका ओवी लिख के बताने इससे दूसरे बंदे को भी समझ में आता है यह चीज से वह दूसरे ने भी किया तो उसको प्रोफिट मिला चले नेस्ट वीटियों के लिए जै हिंद नमस्कार